Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. UP TGT PGT 2022 और असिस्टेंट प्रोफेसर 2022 को लेकर पहली बार कुछ एग्ज़ाम डेट को लेकर एग्जैक्ट जानकारी निकल कर आई है। अभी तक आपको प्रेडिक्शन के आधार पर सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही थी वही बताया जा रहा था और जो भी जानकारी दी जा रही थी वो शत प्रतिशत सही दी जा रही थी। मैंने आपको बताया था कि 2022 वाला विज्ञापन रद्द नहीं होगा, नए आयोग से आपकी परीक्षा होगी, आपकी परीक्षा में कोई बदलाव नहीं होगा, जो भी पद थे आपके विज्ञापन में उतने ही पदों पर भर्ती होगी, नए अभ्यर्थियों को मौका नहीं मिलेगा, कोई भी नई सीट्स ऐड नहीं हो रही हैं और सबसे पहले नए आयोग से लंबित परीक्षाओं को ही कराया जाएगा। इतनी जो जानकारी आपको अभी तक दी जा रही थी अलग अलग वीडियोज के माध्यम से, वो सबके सब सही हैं, इसमें कोई भी बदलाव नहीं है। अब जो नई अपडेट है वो आप देखिए, जून माह में रफ्तार पकड़ेगी शिक्षक भर्ती, जुलाई में परीक्षा कराए जाने की तैयारी है। तो जुलाई से अगस्त तक परीक्षा कराए जाने की तैयारी चल रही है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में। ये बिल्कुल एग्जैक्ट जानकारी निकल कर आ रही है। जून माह में भर्तियां रफ्तार पकड़ेगी। जून में क्यों? क्योंकि 4 जून को लोकसभा चुनाव के नतीजे आ जाएंगे, उसके बाद आचार संहिता समाप्त हो जाएगा और फिर परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति होगी, क्योंकि अभी नए आयोग में परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति नहीं हुई है, परमानेंट अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हुई है, कुछ और भी अन्य कर्मचारी अधिकारियों के पद हैं जो रिक्त हैं और आचार संहिता की वजह से इन पदों पर नियुक्ति नहीं हो पा रही है और इसी वजह से एग्जाम डेट को लेकर अभी कोई एग्जैक्ट डेट्स डिसाइड नहीं हो पाए हैं। परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति के बाद घोषित हो जाएंगी लंबित परीक्षाओं की तिथियां और आप देख सकते हैं कि शिक्षा सेवा चयन आयोग में परीक्षाओं के आयोजन को लेकर तैयारी शुरू हो चुकी है। तो तैयारी शुरू है, बस परीक्षा नियंत्रक और सचिव, साथ ही साथ वित्त नियंत्रक वगैरह लिपिक के पद हैं जो भरे जाएंगे, उसके बाद फिर आपका ऑफिशियल एग्जाम डेट ऐलान हो जाएगा। जून एंड तक चांसेस हैं सभी नियुक्तियां हो जाएंगी और उसके बाद फिर आपका परीक्षा तिथि घोषित कर दिया जाएगा। देखिए, न्यूज़ ये निकल कर आ रही है कि अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों और अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में लंबित पड़ी शिक्षक भर्तियां जून में रफ्तार पकड़ लेंगी। चुनाव परिणाम आने के बाद नया शिक्षा सेवा चयन आयोग में अध्यक्ष और परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति कर दी जाएगी। हालांकि पूर्व में तैनात आयोग कर्मियों ने लंबित भर्तियों पर काम करना शुरू कर दिया है। असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती की परीक्षा जो है वो जुलाई में कराए जाने की तैयारी है और इसके बाद फिर TGT PGT का एग्जाम कराया जाएगा। तो ये दोनों एग्जाम दोस्तों जुलाई अगस्त तक कराए जाने की तैयारी चल रही है। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती से जुड़े सभी दस्तावेज उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग से नए आयोग में शिफ्ट कर दिए गए हैं। तो शिफ्ट कर दिए गए हैं, ये आप ध्यान में रखिएगा, अभी किया नहीं जा रहा है, ये हो चुका है, जो भी उससे संबंधित डॉक्यूमेंट्स थे, ठीक है। शिक्षा सेवा चयन आयोग के सूत्रों के मुताबिक शासन से निर्देश मिले हैं कि जुलाई के अंत तक नहीं तो अगस्त तक आपको असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा करानी है और तैयारी अभी ही इसकी कर ली जाए, ठीक है। और आगे बताया जा रहा है कि एक हज़ार सत्रह पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी कर ली गई थी। एक लाख चौदह हज़ार इसमें आवेदन आए हैं। वहीं TGT PGT की बात करें तो चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर ये भर्ती होगी और इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी है। इसमें तेरह लाख उन्नीस हज़ार के आसपास आवेदन हैं और दोनों परीक्षाएं आपकी जल्द होंगी। TGT PGT एक बहुत बड़ी परीक्षा है क्योंकि तेरह लाख से अधिक इसमें आवेदन है। बहुत सारी सतर्कता बरतना होगा नए आयोग को, क्योंकि जिस प्रकार से R O A R O दो हज़ार तेईस प्री का एग्ज़ाम यूपीपीएससी का लीक हुआ था, उसके बाद सभी आयोग सकते में है कि किस प्रकार से एग्ज़ाम कराया जाए ताकि पेपर लीक ना हो, क्योंकि बड़ी परीक्षा है, ज़्यादा छात्र हैं, सेंटर्स भी काफ़ी ज़्यादा इसमें ज़रूरत पड़ेगी, तो बहुत ही सतर्कता बरतना पड़ेगा। हालांकि असिस्टेंट प्रोफेसर में सिर्फ एक लाख चौदह हज़ार छात्र हैं, इसी वजह से इस परीक्षा को पहले कराए जाने की तैयारी है। पहले खबर थी कि, कि TGT PGT वाला एग्जाम पहले होगा, लेकिन पहले अब असिस्टेंट प्रोफेसर को कराए जाने की तैयारी है ताकि एक एग्ज़ाम कम से कम वो करा लें नए आयोग से जिसमें छात्र कम हो, और फिर उसके बाद तेरह लाख वाला परीक्षा कराया जाएगा TGT PGT का। आयोग में अभी तक अस्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हुई है, ना ही परीक्षा नियंत्रक के पद पर तैनाती हुई है, जबकि परीक्षा तिथि से उसके आयोजन में परीक्षा नियंत्रक की भूमिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जून में लोकसभा चुनाव के बाद आयोग में नए परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति हो जाएगी और इसके बाद लंबित परीक्षाओं की परीक्षा तिथि भी घोषित कर दी जाएगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आई हैं। इसी बीच कुछ बच्चे ये भी पूछ रहे थे कि 2022 वाली TGT PGT में क्या जीएस भी पूछा जाएगा, तो ऐसा नहीं है, आपकी परीक्षा में जीएस नहीं आ रहा है, ये आप बिल्कुल क्लियर समझिएगा। मैंने आपको बताया कि जो भी नियमावली थी, जो भी शर्त था आपके एडवर्टाइजमेंट में, उसी के आधार पर आपकी भर्ती होगी, तो कुछ भी बदलाव आपके विज्ञापन में नहीं होगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी निकल कर आई है। वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.